नमस्ते पड़ाम और दिल से सबको अभार परगट करता हूँ लेट नाइट आया मैं क्योंकि अभी मेरा फेक अफ हुआ मैं अभी शेनिमा कर रहा हूँ बोल राधा बोल और काफी रात हो गई है आप सबसे बात करने के लिए तो कोई बात नहीं बस खुशी माजब हो यह बहुत जादा क्योंकि आप लोगोंने मेरा चार-चार सौंग और चारो होली के सौंग और आप सबने चारो होली के सौंग को ट्रेंडिंग में लाया और एक तो बावाल करेंगे मुझे लगता है दस दिन से लगता है तो आप सब की मुभबत और आज एक गाना रिलेज हुआ है वेव कंपनी से, वो भी ट्रेंडिंग में है, एक गाना भतिजिवा की होली वो नैपाल में ट्रेंडिंग में है, तो ये खुशी मैं कोशिस करता हूँ जब भी आप मुझे इतना प्यार देते हैं, तो मैं आप सब को धन्यवाद देने के लिए लाइवाता हूँ, अदरवाइस मेरा कोई रादा नहीं होता है, और आसकी मुभी को आप लोगों ने इतना मुहबत और प्यार दिया, कि बहुत कम ऐसे लोगों को मिलता है, तो आपके, इस प्यार के लिए मैं आता हूँ, कि आप लोग इतना म सहा रहा है, तो कभी-कभी खुशी आप लोग इतना दे देते हैं, जादा कि मन करता है कि आप से कुछ सेयर करूँ, आपने अपने बेटे के लिए इतना महनत, अपने भाई के लिए इतना प्यार दुलार सने है, जो आप का आता है मेरे लिए, तो मैं कोशिस करता हूँ कि क किसी को दिल दुखाने के लिए लाइबा हूँ या किसी को बला बुरा बोलने के लिए लाइबा हूँ या कभी-कभी चीजे होती है मुझे भी गुशा आ जाता है कभी-कभी क्योंकि जिन्दा हूँ और मैं जिन्दा हूँ तो गुशा जायज है अगर अदमी जिन्दगी में मर जाए तो सायद गुसा ना करें लेकि जब तक जिन्दा है तो अच्छे भले बुरे की अगर पहचान हमें होती है तो हम कोशिस करते हैं कि आप सबसे सेयर करें और बात करें क्योंकि जिसके लिए सब कुछ जनता ही है वो तो जनता से ही बात करेगा मेरे जीवन में आप से बढ़कर कोई नहीं है और आपने आज पांच-पांच गाना एक नाइपाल में ट्रेंड कर रहा है चार इंडिया में ट्रेंड कर रहा है तो एक साथ एक कलाकार का और एक ही सी जन और लगतार आप सब ने प्यार और असिरबाद से मुझे भर दिया है तो दिल से धन्यवाद आप सब को और बॉल करे पे बहुत ज़दा रहिल बना है अभी गतार के काश जरूरत बा उस पर भी आप लोगों ने बहुत ज़दा रहिल बनाया आज ये गाना रिलिज हुआ है मेरा वेब से मेरे दिल के बड़ा करीब है उस रिदम के गाना मैं बहुत ज़दा गाता हूँ मुझे अच्छा भी लगता है और मैं कोशस करता हूँ कि उस रिदम के गाओं क्योंकि मुझे मज़ा आता है उस पर डांस उस करने में तो वेब कमपनी से और आज वन मिलियन से उपर है वगाना और आज ट्रेंडिंग में तो मेरे तरफ से दिनेजी आपको भी धीर सारी शुब कामना कि आप बड़े दिल से गानों को रिलिस करते हैं और आप अपनी कमपनी को प्यार करते हैं उस कमपनी से जितने भी वरकर जुड़े है सबका एक मेहनत होता है तो मैं पूरी सबसे पहले तो जनता को दिल से धन्यवाद आप सबको कि पांच-पांच गाना फिर से आप लोग ट्रेंडिंग में एक नैपाल में, चार इंडिया में बहुत कम असे आउसर होते हैं जो आप सब किसी को देते हैं और मैं शुरू से आप लोगोंने आउसर मुझे दिया है और अपना प्यार बरसाया है अपने बेटा के लिए, अपने भाई के लिए आप लोगोंने कभी मुझे दूर नहीं किया कितनी भी आपता आ गई मेरे लोग सपोर्ट ठीक है सबका अपना तरीका होता है उसमें मैं किसी को दोसी नहीं ठेहरा सकता कि कौन गलत है, कौन सही है सबके अपने जीने का तरीका है मैं तो आपके लिए ही बना हूँ और इसे लिए आप सबसे सेर करता हूँ और आसकी को जो अपने सने ही और प्यार दिया तो कि सिनेमा हॉल में जाकर देखना अठाई गंटे अपना टाइम बेस्ट करके जबके आज कल मुबाइल के साधन है हर आदमी के पास उसके बाव जूद भी आप सब के सारी के लिए हौल तक जाकर और लागतार हाउस फूल करा रहे हैं आप सब उस सिनेमा भी बड़ी अद्भूत बनी है और परदिप सर्मा जी ने बड़ा दिल खोल के खर्चा किया है हमर पाली जी ने अच्छा मेहनत किया है बहुत अच्छा काम किया है पराग जी ने बहुत अच्छा काम किया है हमारे रकेश भीया ने बहुत अच्छा उसकी डायलेक्स से लेकर हर चीज़ को सजाया है सिनेमा से यतने लोग जुड़े हुए हमारे डिस्टिबीटर परवीन भीया ने बड़ा मेहनत किया सिनेमा को रिलेस करने में तो सबका एक उगदान होता है और सुरूती जी ने हमारे पदम भीया से लेकर मनि जितने भी कलकार उस सिनेमा से जुड़े हुए है सब करेदार ने बड़ा अच्छा रोल किया है हमारे सबसे बड़ा सने अगर जाता है तो मानिये हमारे फादर, हमारे पिता, हमारे भजपूरी के बचन कुनाल जी जिनको हम लोग सब पिता मानते हैं और आज जीवन उनको पिता ही मानेंगे कुनाल जी ने बहुत अच्छा काम किया और उनसे जो हमें सीखने को मिला उस अनुभाव को फिर हम दुबारा आगे जारी रखेंगे क्योंकि उनकी सीखाई हुई अनुभाव हमें काम ही आएगी और कोशिस अदमी करता है कि अपने बुजर्गों से अपने आदर्शों से कुछ सीखें और हमेशा हमें सीखना ही है जब तक जिंदिगी रहेगी यदि हमेशा दिल में रहता है कि हम सीखें सबसे तो दिल से पढ़ाम आप सब को कि आपने इतना प्यार चारचार गाना ट्रेंडिंग में एक सिनिमा को इतना बड़ा ग्रेंड ओपनी देने के लिए आप सब का दिल से थैंक्यो कि आप लोग ऐसे ही प्यार देते रहिए और अपना प्यार असरबाद ऐसे ही बनाए रखिए और एक आरा तारी को एक खिसारी मुजिक वर्ड या कि मेरी कंपनी से एक रिलीज रही है गाना मैं और अक्षराज हैं उसमें वो जाइड सोंग है लेकि इस साल का सबसे बेस्ट गाना है मेरे नजर में अद्भूत गाना है और अक्सरज ने कमाल का काम किया है एक गाने में कम से कम 6 से 7 कॉस्टम चेंज किये हैं हम लोगों ने तो आप लोग प्यार और असरवाद जरूर देजिएगा एगारत तारी को कि सारी मेजुक वर्ल्ड पर रिलिस हो रहा है वो तो अपना प्यार और असरवाद जरूर देजिएगा मारी कोसिस रहेगी हम कोसिस किये बाकि आप सब के हाथ में है कि आप कि इतना मुहबबत देते हैं और मेरी आसान अबिस्वाद से कि उस गाने को भी आप लोग अपने मेहनत और अपने उर्जा से उसको ट्रेंडिंग में लाएंगे तो दिल से प्रणाम आप सबको सबको चरण्चू के प्रणाम कर रहा हूँ कि इतना अपार प्यार और असरवाद देने के लिए ऐसे ही आप सब इस बेटा से के सर से अपना हाथ कभी मत अटाईएगा क्योंकि आप ही से मैं हूँ और आप ही के लिए जीता हूँ तो कोशिस है अच्छा करने की तो दिल से प्रणाम आप सबको ऐसे ही सब को प्यार दीजिए चारो गानों को ऐसे ही प्यार दीजिए इदर दो दिन कोई गाना मेरा चुटने वाला नहीं है दो दिन बादी चुटेगा और वो मेरा लास्ट होली होगा आप सब के बीच में तो लास्ट होली को यदगार बनाना है आप सबको और इस चारो गानों को पांचो गानों को ट्रेंडिंग से हटने नहीं देना है ऐसे रोज प्यार दिये जा करिए और सिनेमा को एक बहुत अच्छा सिनेमा का हिस्सा बना हो मैं अगर ये सिनेमा नहीं चलेगा तो दुख होगी कि हम अच्छा सिनेमा करके भी लोगों को परभावित नहीं कर पा रहे हैं तो सिनेमा पे बिसिस्त आप सब ध्यान और हॉल तक जाईए ताकि आपका भजपुरी आपका भासा बढ़ा हो तो आसकी को ऐसा ही प्यार दीजिए जब तक वह हॉल तक लगे रहे तब तक ऐसा ही हाउसफुल का बोड हम देखना चाहते हैं कि आपका प्यार और उर्जा कि सारी के लिए ऐसा ही बना रहे हैं तो दिल से परणाम आप सब को होली की धीर सारी सुपकामना थैंक यू सो मच लवी ओल कि भोजपुरी को आप सब इतना आगे देखना चाहते हैं कि आपकी उर्जा ही भोजपुरी को बढ़ा कर सकती है हम तो सरफ एक वर्कर की तरह काम कर रहे हैं लेकि कौन से सौधा को आप ज़्यादा एहमियत देते हैं आपके उपर निर्वर करता है तो इस वर से यही प्रातना करूँगा कि आप सब की जीवन ऐसे ही कुछल रहे और भजपुरी को बढ़ा करने में आप सब का बढ़ा युगदान रहता है तो ऐसे ही प्यार और सरबाद अपने बेटा अपने भाही को देते रहे हैं